नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने Stockmarket channel Happy Investors में। आशा है कि आपका रविवार और आपका सोमवार, अगर ये वीडियो मैं रविवार को डालूंगा, कोशिश करूंगा कि रविवार को ही डाल दूं, लेकिन अगर कुछ कारणों के कारण नहीं डाल पाता हूं तो आपका सोमवार खुश रहे। चलिए बात करते हैं आज एक ऐसे शेयर की जिसका आपने थंबनेल देख लिया है। गोदावरी पावर का शेयर नाम है और ये मेटल और माइनिंग सेक्टर में है। नाम पावर है लेकिन काफ़ी हद तक ये मेटल और माइनिंग सेक्टर में भी इन्वॉल्व है स्टॉक। तो आज उसके ऊपर कम्प्लीटली एक फंडामेंटल हम पूरा analysis करेंगे। दोस्तों पूरी कोशिश रहेगी हमारी कि आपको अच्छे से अच्छी रिसर्च करके दे और आप उसके बाद अपने सारे जो भी Stockmarket के रिगार्डिंग डिसीजंस हैं बड़े ही आराम से ले सकें। चलिए बात करते हैं आज गोदावरी पावर की। दोस्तों तो I hope आपको हमारा ये स्क्रीन बड़े अच्छे से नज़र आ रहा होगा। अगर ऐसा हो रहा है कि आपको ये स्क्रीन आता हुआ कटा हुआ दिख रहा है तो आप उसे कृपया यूट्यूब में फुल स्क्रीन मोड पर कर लीजिए, तो आपको उम्मीद है कि ये बहुत ही बढ़िया तरीके से हमारी स्क्रीन दिखाई देगी, पूरी तरीके से सारे डिजिट्स दिखाई देंगे। अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर हम क्या है इस स्टॉक के फंडामेंटल्स के बारे में। तो दोस्तों गोदावरी पावर स्टॉक का नाम है और किस एरिया में ये डील करता है, तो अगर हम इसके पीयर्स की भी बात करें तो आपको इसके जो कंपटीटर्स हैं उनको देखकर ही पता चल जाएगा कि कौन से एरिया में डील करता है। बिल्कुल ये एस्पैट और मेटल सेक्टर का डील करता है। दोस्तों कंपनी काफ़ी अच्छी है, कंपनी के अंदर बहुत सारे हमें पॉजिटिव पॉइंट्स नज़र आए। मैंने जब इस पर रिसर्च किया तो मुझे काफ़ी हद तक कंपनी में एक अच्छी परफॉर्मेंस दिखाई दी। तो हम इस कंपनी के बारे में दोस्तों सब कुछ जानने वाले हैं। जैसा आप देख सकते हैं ये कंपनी डील करती है कहाँ पर, स्पॉन्ज आयरन के सेक्टर में डील करती है दोस्तों ये कंपनी, और स्टील सेक्टर की कंपनी है, मेटल सेक्टर की कंपनी है। नाम पावर है लेकिन डील करती है स्टील और मेटल सेक्टर के अंदर। अब दोस्तों इस कंपनी के ऊपर हम विशेष चर्चा करेंगे कि क्या रहेगा हमारी इस कंपनी के बारे में रिव्यू। अब दोस्तों अगर बात करें इस कंपनी के वॉल्यूम्स की, इस कंपनी के डेटा की, तो दोस्तों आज तक इस कंपनी ने एक अच्छा खासा हमें रिटर्न कमा करके दिया है अपने इन्वेस्टर्स को। देख सकते हैं फिफ्टी टू वीक इसका लो है एक सौ इक्कीस पॉइंट पच्चीस और एक सौ और चार सौ बासठ रुपये इसका फिफ्टी टू वीक हाई है फोर हंड्रेड एंड सिक्सटी टू। अब दोस्तों अगर इसके अर्निंग पर शेयर की बात की जाए तो यहाँ पर time to time earning per share है दोस्तों इस स्टॉक की यहाँ पर 98, और अगर हम पी रेशियो की बात करें तो पी दोस्तों है इसका 3.29, जो कि इसके अगर हम सेक्टर पी की बात करें तो काफ़ी ज़्यादा अंडर वैल्यूड स्टॉक है। अगर पी रेशियो को हम सिर्फ और सिर्फ पी रेशियो को ध्यान में रख करके बात करें तो मार्केट कैपिटलाइजेशन दोस्तों छोटा है, यानी कि ये एक मिड कैप कंपनी है, एक छोटी कंपनी है दोस्तों ये। तो हमें इसके ऊपर एक गौर फरमाना चाहिए कि छोटी कंपनी है तो हमें उतना ही इन्वेस्टमेंट करना है जितना कि हम रिस्क लेने के लिए तैयार हो। दूसरी बात, इस Stock की बात अगर हम करें गोदावरी पावर की, तो इस Stock में क्योंकि ये छोटा Stock है तो फ्लक्चुएशंस भी बहुत रहते हैं दोस्तों। अगर मैं आपको इसका ग्राफ बता दूं, पिछले पाँच दिन में आप देख सकते हैं इस Stock के अंदर कितनी वॉलेटिलिटी रही है, ठीक है। इस Stock को देखिए आप, यहाँ पर इतना नीचे गिरा, फिर वापस से ऊपर की तरफ गया, फिर वापस से एक पॉइंट पर, सर्टन पॉइंट पर इसने हाई बनाया और फिर वापस से यहाँ से ब्रेक डाउन प्रॉफिट बुकिंग आ जाती है और फिर वापस से हाई बनाता है, फिर वापस से। ये दोस्तों सिर्फ और सिर्फ पाँच दिन के अंदर का ग्राफ मैं आपको दिखा रहा हूँ। अगर मैं बात करूँ यहाँ पर एक महीने के चार्ट की, तो एक महीने में एक अच्छा खासा हमें मोमेंटम दिखाया है गोदावरी पावर ने। देख सकते हैं यहाँ पर पहले नीचे गया, फिर ऊपर आया, फिर वापस से नीचे गया, फिर वापस से ऊपर आया, वापस से नीचे गया, और एक फाइनली एक अच्छा खासा हमें एक अप ट्रेंड दिखाया है इस Stock ने। तो दोस्तों मैं यही आपसे कहना चाहता हूँ कि क्योंकि ये मिड कैप Stock है तो आपको बहुत ही सोच समझ कर ही इन्वेस्टमेंट लेना है इस Stock के अंदर, और लॉन्ग टर्म के लिए आप इसके फंडामेंटल्स को हम और जानेंगे कि क्या ये इन्वेस्टमेंट करने के लायक Stock है या नहीं। तो आपको उसके लिए हमारे वीडियो को आखिर तक देखना होगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, क्योंकि हम रोज़ ऐसे ही फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक्स आपके लिए लाते रहते हैं और हमारे आज तक जितने भी व्यूअर्स हैं उनको अच्छे से अच्छे प्रॉफिट कमा करके दिए गए हैं। अब बात करते हैं दोस्तों स्ट्रेंथ की। तो स्ट्रेंथ की अगर बात की जाए तो इसके अंदर सोलह स्ट्रेंथ है। वीकनेस की बात की जाए तो बहुत ही एक वीकनेस है जहाँ पर म्यूचुअल फंड्स ने अपना जो थोड़ा सा क्वार्टरली इस क्वार्टर में अपना डिक्रीज़ किया है होल्डिंग। बाकी अपॉर्चुनिटीज़ भी काफ़ी अच्छी है Stock की, चार अपॉर्चुनिटीज़ है और थ्रेट्स एक ही है कि increasing trend in non core income. तो इनकी जो इनकम है वो भी दूसरे सारे एरियाज़ जहाँ पर उनका स्टील के अलावा के जो सेक्टर्स हैं वहाँ से आ रही है। तो कंपनी का अगर हम रेवेन्यू देखें दोस्तों, रेवेन्यू मॉडल अगर एनुअल बेस पर देखें, यहाँ पर आप देख सकते हैं एनुअल पर मैंने सेट करके रखा है मनी कंट्रोल पर। और दूसरा कि अगर मैं इसके Stock के हम रेशियो की बात करें तो देखिए दोस्तों, रेवेन्यू 2017 में करीब करीब 1800 करोड़ था, फिर 2500 करोड़ होता है, फिर तैंतीस तैंतीस सौ करोड़ होता है, फिर वापस बत्तीस सौ करोड़, यानी कि ऑलमोस्ट सेम है। यहाँ पर रेवेन्यू दोस्तों ऑलमोस्ट सेम हो जाता है, ठीक है। इसको एक सौ करोड़ का या पचास करोड़ का हम थोड़ा बहुत डेविएशन नहीं कंसिडर करते हैं, थोड़ा बहुत ना चलता रहता है। लेकिन अगर हम बात करें यहाँ पर हाल ही में गए, हाल ही में किए गए रिसर्च की, तो हमें पता चलेगा कि जो 2021 का हमें मिला है रेवेन्यू वो है करीब करीब चार हज़ार करोड़। तो दोस्तों एक पॉजिटिव बात यहाँ पर ये दिखाई दे रही है कि कंटिन्यूसली कंटिन्यूस बेसिस पर कंसिस्टेंटली प्रॉफिट और रेवेन्यू राइज हो रहे हैं। अगर मैं आपको क्वार्टरली बेसिस पर भी बताऊं तो इनके क्वार्टरली बेसिस पर भी रेवेन्यू काफ़ी हद तक अच्छा से राइज हो रहा है। मैं आपको क्वार्टरली करके दिखा देता हूँ। तो अगर आप क्वार्टरली देखने जाए दोस्तों तो क्वार्टरली बेसिस पर भी एक अच्छा खासा रेवेन्यू कंपनी जनरेट करती है। और अगर हम बात करें यहाँ पर इसके नेट प्रॉफिट की, तो क्वार्टरली बेसिस पर दोस्तों नेट प्रॉफिट इस कंपनी ने थोड़ा सा हमें प्रॉफिट बुकिंग दिखाया है। पिछले क्वार्टर से अच्छा हमें प्रॉफिट देखने को मिला है। लेकिन अगर बात करें हम पिछले पिछले दिसंबर क्वार्टर की, तो पिछले दिसंबर के मुकाबले काफ़ी अच्छा हमें ग्रोथ देखने को मिला है क्वार्टरली रिजल्ट्स में। अगर हम यहाँ पर अर्निंग पर शेयर की बात करें एनुअली, तो एनुअली अगर ज़रा हम देखेंगे तो नेट प्रॉफिट एनुअली भी काफ़ी बढ़िया दिखाई दे रहा है हमें। 2020 में सिर्फ और सिर्फ 174 करोड़ का प्रॉफिट था और 2021 में आते आते स्टॉक का प्रॉफिट बहुत ही बढ़िया तरीके से इंक्रीज़ हुआ है, करीब करीब three times three point five times increase हो चुका है। अब बात करते हैं दोस्तों अर्निंग पर शेयर की, तो यहाँ पर अर्निंग पर शेयर भी दोस्तों देख सकते हैं लाजवाब तरीके से इंक्रीज़ हुई है। देख सकते हैं 47 पहले हुआ करती थी पिछले साल, अब 181 है अर्निंग पर शेयर। अगर दोस्तों डेट की बात की जाए यहाँ पर, तो डेट भी दोस्तों डेट टू इक्विटी भी एक टाइम पर तीन हुआ करती, तीन पॉइंट एक, फिर दो पॉइंट सत्रह, फिर वन पॉइंट फाइव, फिर वन पॉइंट टू और आज फाइनली 2021 में डेट टू इक्विटी दोस्तों 0.42 है, यानी कि कंपनी डेट रिड्यूस कर रही है, दिन ब दिन अपने कर्ज को कम कर रही है। अब बात करते हैं दोस्तों इसके हम शेयर होल्डिंग पैटर्न की। तो दोस्तों शेयर होल्डिंग पैटर्न की अगर यहाँ पर बात की जाए तो अगर हम समरी देखें यहाँ पर 2000 दिसंबर 2021 के हिसाब से, तो प्रमोटर के पास दोस्तों एक मेजॉरिटी स्टेक है 67.5 का और रिटेल इन्वेस्टर के पास है यहाँ पर 30.17 प्रतिशत। बाकी म्यूचुअल फंड्स ने भी invest किया हुआ है और एफ I I's ने भी invest किया हुआ है। अगर हम बात करें यहाँ पर प्लेजिंग की, तो दोस्तों एक यहाँ पर मुझे कंसर्न नज़र आ रहा है, वो है प्लेजिंग। हालांकि स्टॉक की प्लेजिंग जो प्रमोटर ने अपनी होल्डिंग प्लेज की थी वो काफ़ी कम हो रही है क्वार्टर दर क्वार्टर, लेकिन हमें थोड़ा चौकन्ना रहना पड़ेगा इस मामले में कि प्लेजिंग अभी भी स्टॉक का प्रमोटर ने अपने गिरवी रखे हुए हैं, जो कि समय दस समय के साथ साथ वो लोग उसे कम करने की कोशिश कर रहे हैं। तो ओवरऑल अगर दोस्तों बात की जाए यहाँ पर, तो स्टॉक की जो कंपनीज है, स्टॉक्स है, काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। और इस स्टॉक के अंदर अगर मैं पोटेंशियल की बात करूँ तो एफ I I's का काफ़ी अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट है और हालांकि म्यूचुअल फंड ने अभी फ़िलहाल इतना invest नहीं किया है, लेकिन एफ I I's का इसके अंदर अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट है। तो अब बिना देर करते हुए दोस्तों जाएंगे हम यहाँ पर Zerodha के अकाउंट पर और आपको मैं दिखाऊंगा कि क्या रहेगा हमारा ओपिनियन एट द एंड, क्या आपको बाई करना चाहिए ये स्टॉक या फिर आपको किसी और स्टॉक पर जाना चाहिए। तो बिना देर करते हुए दोस्तों चलते हैं हम Zerodha के चार्ट पर। चलिए दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Zerodha के चार्ट सेक्शन में। यहाँ पर हम अगर गोदावरी पावर की बात करें तो चार्ट काफ़ी इंटरेस्टिंग है। इंटरेस्टिंग मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि ये स्टॉक काफ़ी अच्छा है, अच्छी गिरावट हो चुकी है स्टॉक की 52 वीक्स हाई में से, और उसके बाद एक वापस से ऊपर की तरफ हमें मिला था मोमेंटम, लेकिन फिर वापस से नीचे की तरफ आ गया है स्टॉक। अगर हम वीकली वीकली के हिसाब से देखें, वीक के हिसाब से देखें, वीकली चार्ट देखें तो भी दोस्तों वीकली चार्ट में एक अच्छा खासा हमें मोमेंटम देखने को मिला है। यहाँ पर ये देखिए दोस्तों, यहाँ से एक अच्छा हमें अपटिक देखने को मिला था, लेकिन उसके बाद अभी प्रॉफिट बुकिंग का समय चल रहा है, जिसके कारण स्टॉक वापस से डाउन ट्रेंड की तरफ जाते हुए हमें नज़र आ रहा है।
दूसरी बहुत इंपॉर्टेंट बात मैं दोस्तों यहाँ पर ये बताना चाहूँगा कि कंपनी के फंडामेंटल्स काफ़ी अट्रैक्टिव है, कंपनी फंडामेंटली काफ़ी अच्छा ग्रो कर रही है, अपने जो इनका जो कर्जा है वो भी दिन ब दिन कम होता जा रहा है, इनके प्रॉफिट्स है, रेवेन्यू है, वो भी दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं। और जैसा कि आपको पता है हमारी गवर्नमेंट ने बजट 2022 में एक अच्छा खासा इंफ्रास्ट्रक्चर को हमें कहा गया है कि इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर वो लोग अच्छा खासा Invest कर रहे हैं, अच्छा खासा बजट इंफ्रास्ट्रक्चर को मिला है। स्टील सेक्टर को भी अच्छा खासा फ़ायदा होगा इससे। इसका रीज़न ये है क्योंकि हर इंफ्रास्ट्रक्चर, चाहे वो रोड ले लीजिए, बिल्डिंग्स ले लीजिए, कुछ भी ले लीजिए, हमें उसके अंदर स्टील की ज़रूरत पड़ती है, हमें उसके अंदर मेटल्स की ज़रूरत पड़ती है। तो इसी के कारण ऐसी कुछ कुछ कंपनीज़ जिसका नाम जैसे कि गोदावरी पावर हो गई है, टाटा स्टील का भी अच्छा खासा रिजल्ट आया है, ये सारी कंपनीज़ पर हमें दोस्तों नज़र बना करके रखनी है। सीमेंट कंपनीज़ भी अच्छा खासा हमें प्रॉफिट दे करके आगे फ्यूचर में दे सकती है। तो गोदावरी की अगर मैं बात करूं तो मेरा दोस्तों हाल ही में आपसे एंड में यही एडवाइस रहेगी कि गोदावरी दोस्तों एक बहुत ही अच्छा Stock है लॉन्ग टर्म के लिए, लेकिन आपको स्मार्ट एसआईपी करनी है। स्मार्ट एसआईपी का मैं मतलब फिर से समझा देता हूँ, जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं उनके लिए मैं वापस से समझा रहा हूँ। स्मार्ट एसआईपी यानी कि ऐसी एसआईपी जहाँ पर आप जब भी Stock डिप पर मिलता है आपको, डिप यानी कि जब भी आपको एक नए नए लो पर मिलता है, नए प्रॉफिट बुकिंग पर मिलता है। लेट से यहाँ पर अभी Stock यहाँ पर है, ठीक है, अब यहाँ से इसने गिरावट दिखाई और Stock वापस से इस लेवल पर आ गया, वापस से इस लेवल पर आ गया, तो आपने एक यहाँ पर रेजिस्टेंस देखा, सपोर्ट देख, सपोर्ट देखा, सॉरी, तो सपोर्ट पर आपने वापस से थोड़ा सा क्वांटिटी बाई किया। फिर वापस से अगर Stock नीचे आ जाता है, यहाँ पर लेट से गिर जाता है, तो आपने देखा कि हाँ भाई यहाँ पर Stock नीचे गिर गया, तो अभी Stock की अगर मैं आपको डेली चार्ट बताता हूँ, यहाँ पर वीकली चार्ट में आपको ठीक से समझ नहीं आएगा, लेकिन हाँ देखिए यहाँ पर Stock आप देख लीजिए कि यहाँ पर Stock था, आपने यहाँ पर थोड़ा सा बाई किया, ठीक है, Stock वापस से गिर गया, फिर आपने वापस से थोड़ा सा यहाँ पर बाई किया, फिर वापस से आपने देखा ऊपर आ रहा है, तो आपने अभी बाई नहीं किया। आपको अगर लगा कि बाई करने की ज़रूरत है तो थोड़ा बहुत अगर अच्छी न्यूज़ आई तो बाई कर सकते हैं आप। हमारे चैनल पर भी हम आपको एडवाइस देते रहेंगे, तो वो भी आपको मिल जाएगा वहाँ से थोड़ा बहुत आपको न्यूज़। लेकिन मान लीजिए कि फिर Stock ने वापस से गिरावट दिखाई तो आपने यहाँ पर बाई किया, फिर वापस से वापस ने आपने थोड़ा सा यहाँ पर बाई किया, यहाँ पर वापस से बाई किया, तो ऐसे ऐसे करके दोस्तों Stock आपको एक अच्छी खासी एवरेज प्राइस पर अवेलेबल हो जाता है, ठीक है। ये, ये जो रेंज है आपको मैंने जो आपको अभी बताई, तो आप अगर इन सारे पॉइंट्स पर बाई करने की सोचें तो आपको एक अच्छा खासा एवरेज प्राइस मिल जाता है। और अगर आप इस Stock को दोस्तों स्विंग ट्रेडिंग के लिए यूज़ करना चाहते हैं तो आप बिल्कुल इसे स्विंग ट्रेडिंग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रहिए कि ये एक मिड कैप कंपनी है, स्मॉल कैप कंपनी है और मिड कैप कंपनी है, तो आप इसे अपने रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो को ध्यान में रखते हुए ही कोई भी decision लीजिएगा, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए आप इस Stock के ऊपर ज़रूर अपना वॉच लिस्ट बना सकते हैं। चलिए, I hope आप अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र्स को कंसल्ट करके इस Stock के बारे में ज़रूर विस्तार से सोचेंगे और हमें ज़रूर कमेंट सेक्शन में बिल्कुल बताइएगा कि आपको क्या लगता है इस Stock के बारे में। मिलेंगे फिर से किसी अच्छे वाले वीडियोज़ और नए Stock के साथ, तब तक के लिए देखते रहिए Happy Investors. Bye bye.